नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Raamban Nuske में। दोस्तों, आज इस वीडियो में भोजन से बनने वाले जहर के बारे में, जो हमारे शरीर के अंदर जाकर जहर बनता है, उसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है कि किन किन चीज़ों को मिलाकर खाने से हमारे शरीर में जहर बनता है। वीडियो पर एंड तक बने रहिए, क्योंकि ये वीडियो आपके सेहत के लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाला है और आपको इन सब के बारे में पता होना चाहिए कि हमें कौन सी चीज़ मिलाकर नहीं खाना है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। कुछ चीज़ें एक साथ मिलाकर खाने से या एक ही समय पर खाने से हमारे शरीर के लिए जहर का काम कर सकती है। इसलिए कुछ खाने की चीज़ों को एक समय पर एक साथ खाना कितना घातक हो सकता है, यह जान लेना बेहद ज़रूरी है। ऐसे कई पदार्थ हैं जो एक साथ खाने से हमारे सेहत के लिए नुकसानदायक बन सकते हैं। हमें पता भी नहीं चलता और ये खाना शरीर के अंदर जाकर हमें कई मायनों में बहुत सारा नुकसान पहुंचा देता है। यह उस ख़राब हो गए या सड़े हुए खाने से कम नहीं है जो हम बचने के बाद या ख़राब होने के बाद बाहर फेंक देते हैं। जिस तरह से कभी-कभी यह खाना जानवरों को नुकसान पहुंचाता है, हमारे लिए भी उतना ही खतरनाक होता है। चलिए बताते हैं कि कौन सी चीज़ मिलाने से हमारे शरीर में जहर बनता है। घी और शहद कभी साथ में नहीं खाना चाहिए। यहाँ तक कि पानी में मिलाकर भी शहद और घी का सेवन नुकसानदायक हो सकता है। घी या तेल या मक्खन से शहद जहर बन जाता है। एक तो शहद की तासीर गर्म होती है, इसे किसी गर्म चीज़ के साथ नहीं खाना चाहिए, तो ये हमारे पेट के लिए भी कई समस्या पैदा कर देता है। मीट व मछली के साथ भी शहद का सेवन नहीं करना चाहिए। शहद का इनके साथ सेवन करने से हमारे शरीर में टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं। इससे दृष्टिहीनता व कानों पर भी असर हो सकता है और हमें सुनना भी बंद हो सकता है। शहद के साथ मूली का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे भी हमारे शरीर के टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं। इससे बॉडी पार्ट्स ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए मूली के साथ शहद का सेवन भी कभी नहीं करना चाहिए। शहद को कभी भी दही में मिलाकर नहीं खाना चाहिए, इससे गैस, एलर्जी और किसी भी तरह की स्किन से जुड़ी समस्याएं हो सकती है। इसके अलावा आप चीनी के साथ कभी भी शहद न खाएं। चीनी के साथ शहद को खाने से ऐसा होगा जैसे अमृत के साथ जहर को खाना। मछली के साथ काली मिर्च कभी नहीं खाना चाहिए। मछली खाने के बाद काली मिर्च खाने से नुकसान होने की आशंकाएं बढ़ जाती है। तिल के साथ कभी भी पालक का सेवन नहीं करना चाहिए, ऐसा करने से डायरिया होने का खतरा बढ़ जाता है। दस दिन तक के यदि कांसे के बर्तन में घी रख दी गई हो, उसके बाद उस घी को नहीं खाना चाहिए। पीले छतरी वाले मशरूम को सरसों के तेल में नहीं पकाना चाहिए और ना ही खाना चाहिए। ठंडे पानी के साथ घी, तेल, तरबूज, अमरूद, खीरा, जामुन और मूंगफली कभी नहीं खाना चाहिए।
खीर के साथ सत्तू, खराब खटाई और कटहल का सेवन कभी नहीं करना चाहिए। पके हुए चावल के साथ सिरका नहीं खाना चाहिए, इसके परिणाम घातक हो सकते हैं। दही और खट्टे फल एक साथ कभी नहीं खाना चाहिए, इससे अलग-अलग एंजाइम मौजूद होते हैं जिससे ये दोनों एक साथ पचाने में मुश्किल होती है। अगर हम देखें तो दही और मछली की तासीर एकदम अलग-अलग होती है, मतलब कि दही ठंडा है और मछली गर्म होती है। अक्सर लोगों को पूरी या पराठे के साथ दही खाना बेहद पसंद होता है, लेकिन तली और भुनी चीज़ों को दही के साथ नहीं खाना चाहिए। दही में मौजूद एंजाइम फैट को पचाने में दिक्कत पैदा करता है। तरबूज को तरबूज के साथ ही खाना चाहिए, यदि इन्हें किसी अन्य फल के साथ खाया गया तो वे ठीक से पच नहीं पाते। ऐसे इसलिए है क्योंकि तरबूज में पानी की मात्रा अधिक होती है और वे अन्य फलों की तुलना में अधिक तेज़ी से पचते हैं। यह बातें केवल तरबूज पर ही नहीं बल्कि खरबूजे पर भी लागू होती है। तो दोस्तों, I hope कि आपको ये जानकारी पसंद आई। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो पर एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपकी सेहत से रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। और दोस्तों, तीन लोगों को शेयर करना ना भूलें कि हो सकता है आपके शेयर की वजह से किसी की ज़िंदगी बच जाए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।